Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC Adda 24/7। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज हम डिस्कस करने वाले सेकंड पार्ट हमारे indus valley civilization या फिर जिसको हम बोल रहे थे सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता। तो आज के सेशन में हम इसका सेकंड पार्ट देखेंगे। कल हमने कुछ चीजें कवर की थी, जैसे कि इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट, कहाँ से कहाँ तक इसका विस्तार है, ये सब हम कल की क्लास में देख चुके थे। एक बार मैं आपका क्विकली रिवाइज कराऊंगी और रिवीजन करा के हम बढ़ेंगे आगे हमारे नए टॉपिक पर, इसी में आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो जितने भी बच्चे यहाँ जुड़े हुए हैं, एक बार आप जल्दी से सेशन को शेयर कर देंगे अगर अभी तक आपने सेशन को शेयर नहीं किया है। और आ, साथ ही साथ जितने बच्चे यहाँ जुड़े हुए हैं, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और शेयर जरूर कर देंगे भाई। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन को। काफ़ी बच्चे यहाँ पर जुड़ चुके हैं, थोड़ी बातचीत भी कर ली जाए। अंकित कुमार जी, प्रवेश तिवारी जी, तेजल काकड़े, सूरज कुमार जी, स्नेहा कुमारी जी, ओके, मोहम्मद मकसूद जी, Arundhati Gupta ji, watch and again, नाम देखो, अपना असली नाम भी लिखो, अनिल तिवारी जी, आ, ओके, अनिल सिंह जी, सभी बच्चों को वेरी गुड इवनिंग, राम राम, नमस्कार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को, बिल्कुल आपका टाइम नहीं खराब करेंगे और आज केवल हम टॉपिक का डिस्कशन करने वाले हैं, आज हम क्वेश्चंस नहीं करेंगे क्योंकि टॉपिक पहले हम थोड़ा कवर कर लेते हैं, कल की क्लास में हम क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। कल मैंने आपको बताया था हड़प्पन कल्चर के बारे में, हड़प्पा सभ्यता के बारे में। तो पाषाण काल के बाद जिस सभ्यता का उद्भव होता है उस सभ्यता को हम किस नाम से जानते हैं, उसे हम जानते हैं हड़प्पा सभ्यता के नाम से। इसका टाइम पीरियड क्या था, 2500 से 1750 बीसी तक का टाइम पीरियड हम किसमें पढ़ते हैं, हड़प्पन कल्चर में। सबसे पहले मैंने इसके बारे में कुछ बेसिक बेसिक चीजें बताई थी, पांच मिनट हम जल्दी से रिवाइज करेंगे पहले, फिर ही आगे बढ़ेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहले मैंने बताया था कि जो चालकोलिथिक एज था, जो आपका ताम्र पाषाण काल था, उससे पहले ही आपका हड़प्पा सभ्यता हमें दिखाई देता है, लेकिन उससे ज़्यादा डेवलप फॉर्म में ये दिखता है। दूसरा पॉइंट मैंने ये बताया था कि इसको क्यों बोलते हैं हम हड़प्पा सभ्यता, क्योंकि जो पहला आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हमें दिखाई देता है वो कहाँ से, हड़प्पा नामक स्थान से। जब हम जानते भी नहीं थे कि ऐसी कोई सभ्यता है तो वो पहला एविडेंस इस जगह से दिखता है, इसलिए हमने इसका नाम रखा हड़प्पन कल्चर या हड़प्पा सभ्यता। थर्ड वन हमने डिस्कस किया था कि इसको एक और नाम से जानते हैं indus valley civilization, क्योंकि जब हमें पता लगा कि नीचे एक बहुत बड़ी सभ्यता है और जब उसका एक्सकेवेशन किया गया तब पता लगा कि ये पूरी की पूरी सिविलाइज जो सिविलाइजेशन है, सभ्यता है, इसका बसाव एक रिवर के चारों ओर है और उसका नाम है सिंधु नदी। तो इसी के नाम पर इसको बोला गया indus valley civilization या सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना गया। नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट, यानी कहां से कहां तक फैला हुआ है। तो मैंने आपको बताया था कि अगर आप इसका फैलाव देखते हैं तो आपको कुछ ट्रायंगुलर शेप सा दिखाई देता है, यानी इसका विस्तार कुछ ऐसे दिखाई देता है, ये देखिए। तो इसका अगर हम नदन विस्तार देखें या उत्तरी विस्तार देखें तो हमें पता लगता है कि उत्तर में ये जम्मू तक, दक्षिण में महाराष्ट्र तक, पूरब में वेस्टर्न यूपी तक और पश्चिम में पाकिस्तान के बलूचिस्तान तक इसका फैलाव दिखाई देता है। अगर हम पूरा इसके ज्योग्राफिकल एरिया की बात करें तो लगभग 12 लाख या फिर बोल सकते हैं 13 लाख स्क्वायर किलोमीटर एरिया को ये कवर करता हुआ हमें दिखाई देता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताई थी कि अगर आप इसका एरिया देखें तो आज के पाकिस्तान से कहीं ज्यादा बड़ा हमें ये एरिया कवर करते हुए दिखता है। नेक्स्ट हमने डिस्कशन किया था इंपॉर्टेंट हड़प्पन साइट्स, या कौन कौन सी हड़प्पन सिटीज थी जो बहुत डेवलप हो चुकी थी। आगे हम एक एक करके इनको देखेंगे कल की क्लास में। आज कुछ और चीजें मैं डिस्कस करने वाली हूँ, देखेंगे अभी। तो मैंने आपको बताई थी ये कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज या साइट्स, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदारो, लोथल, कालीबंगन, बनावली, रंगपुर, सुतकांगेडोर, सुर, सुरकोटदा और फिर हमने डिस्कस किया धौलावीरा, राखी गढ़ी के बारे में। तो ये इंपॉर्टेंट हड़प्पन साइट्स हैं। जब भी आप पढ़ेंगे हड़प्पन सिविलाइजेशन, इनके बारे में सारी चीजें पढ़ लेना। इनका लोकेशन पहले कहाँ था, अभी इंडिया या पाकिस्तान का वो कौन सा स्टेट है, वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहां पर ये लोकेटेड है, किस रिवर के आसपास हमें ये दिखाई देती है, यहां से कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिले थे, इन सारी चीजों को आप जरूर देख लेना। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये साइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी लोकेशंस भी मैंने आपको कल की क्लास में दिखाई थी। आगे बढ़ जाते हैं। फर्स्ट जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया था indus valley civilization के बारे में, वो क्या था? टाउन प्लानिंग। क्योंकि ये एक अर्बन सिविलाइजेशन था, एक नगरीय सभ्यता थी और उस नगरीय सभ्यता में हमें एक बहुत ही आ, बोल सकते हैं एक बहुत ही अच्छे लेवल की टाउन प्लानिंग दिखाई देती है कि किस तरह से हड़प्पा सभ्यता के जो भी सिटीज थी, चाहे हम बात करें हड़प्पा की, चाहे हम बात करें मोहनजोदड़ो की, सब बहुत ही प्लान्ड वे में सबको बसाया गया था। कैसे? तो हमने देखा कि हर जितनी भी सिटीज थी, एक दो एक्सेप्शंस है, उसके बारे में हम आगे देखेंगे। तो लगभग हर हड़प्पन सिटीज या हड़प्पा नगर दो भागों में बटा हुआ दिखाई देता था। एक ऊपरी हिस्सा जहां पर रूलिंग क्लास वाले लोग रहते थे, एक निचला हिस्सा जहां पर आम लोग रहते हुए हमें दिखाई देते थे। नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था कि पूरे के पूरे हड़प्पा शहर जो थे, उस शहर का बसाव अगर आप ऊपर से देखोगे तो कैसे ग्रिड प्रणाली पर आधारित था, यानी इस तरह का ग्रिड वाला स्ट्रक्चर दिखाई देता है जहां पे रोड्स एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर काटती थी और बीच में ये ब्लॉक्स में बसे होते थे, शहर के छोटे-छोटे घरों का बसाव दिखाई देता था ब्लॉक्स में। तो इतना डेवलप फॉर्म का स्ट्रक्चर या टाउन प्लानिंग हमें दिखाई देती है हड़प्पन सिविलाइजेशन में या indus valley civilization में। सॉरी, बड़ी बड़ी हमें बिल्डिंग्स भी दिखाई देती है जो बताता है रूलिंग क्लास के बारे में कि किस तरह से वो अपने आप को सुपीरियर दिखाने के लिए या उनके पास जो भी एक्स्ट्रा धन संपत्ति थी उसको वो शो करने के लिए बड़े बड़े घर बनाते थे, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाते थे। इसके अलावा टाउन प्लानिंग में डिस्कस किया था हमने ड्रेनेज सिस्टम सबसे इंपॉर्टेंट है जो हमें आज भी सीख देती है।
कि उस समय इन लोगों ने सैनिटाइजेशन पे, ड्रेनेज सिस्टम पे कितना ज्यादा ध्यान दिया था। अगर हम बात करें इनके निकास प्रणाली की तो प्रॉपर हर घर से एक नाली निकलती थी जो मेन रोड की पतली नाली से जुड़ी होती थी और वो नाली में आगे जाकर मेन होल बना होता था। बताया था मैंने किस तरह से उसको साफ सफाई करने के लिए उस मेन होल को खोला जाता था। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वहां पे पानी का रुकाव नहीं था, प्रॉपर प्लान वे में ड्रेनेज सिस्टम को डेवलप किया गया था जो आपको दिखाई भी देता है। और जिस तरह का ड्रेनेज सिस्टम हमें indus valley civilization में दिखाई देता है, ब्रॉन्ज एज के बाकी किसी सिविलाइजेशन में इस तरह का ड्रेनेज सिस्टम या इस तरह की सैनिटाइजेशन वाली व्यवस्था नहीं दिखाई देती है। नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था बर्न ब्रिक। इंपॉर्टेंट फीचर है कि उस समय की पकी हुई ईंटें आज तक हमें मिलती हैं और आज तक वो सुरक्षित है, यानी इस लेवल का वो बर्न ब्रिक यूज कर रहे थे। अगर हम इसके पैरेलल कुछ और सिविलाइजेशन की बात करें जो इंडिया से बाहर थी, मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया सभ्यता, तो वहां पर या तो बर्न ब्रिक यूज नहीं की जा रही थी और की भी जा रही थी पकी हुई ईंटें तो बहुत ही कम मात्रा में, जबकि हमें indus valley civilization में लगभग हर शहरों में इस पकी हुई ईंटों का प्रयोग दिखाई देता है और आज तक ये हमें दिखाई दे रही है, आज तक हमें इनका अवशेष दिखाई दे रहा है। ठीक है, नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था दो इंपॉर्टेंट, हम बोल सकते हैं मॉन्यूमेंट बोलो या जो भी बोलो आप इसे, कि इंपॉर्टेंट फीचर दिखाई देता है। एक ग्रेट बाथ जिसे बोलते हैं, तो हमें ये ग्रेट बाथ महान स्नानागार मिला है कहां से, मोहनजोदड़ो से। मैंने बताया था किस तरह से इसका वो यूज करते थे अब रिलीजियस पर्पस से, या फिर जो भी उनके रिचुअल्स होते थे उनको फॉलो करने के लिए वो यहाँ पर नहाते थे। कोई सांस्कृतिक गतिविधियां होती होंगी वहां पर, ये लोग यहाँ पर स्नान करते होंगे, बड़े पुरोहित वर्ग के लोग। तो हमने इस ग्रेट बाथ के बारे में डिस्कस किया था। नेक्स्ट डिस्कस किया था ग्रेनरीज के बारे में, यानी हमें इस तरह के आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस दिखाई देते हैं जो बताता है कि भाई ये लोग अपने ग्रेन्स को, अपने फूड को स्टोर करने के लिए बड़ी बड़ी ग्रेनरीज, बड़े बड़े अन्नागार जहां अन्न को सुरक्षित रखना है उन चीजों को बना रहे थे। तो इस तरह के हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, जो एक इंपॉर्टेंट फीचर है indus valley civilization का। आज हम एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे और हम डिस्कस करने वाले हैं indus valley civilization के और चीजों के बारे में, इनका एग्रीकल्चर, इनका एनिमल हस्बेंड्री, या फिर हम बात करें कि उस टाइम ये किस तरह के आ, इनकी जो वर्शिप थी उनके बारे में, इनका ट्रेड क्या था, इन सारी चीजों को आज हम डिस्कस करेंगे। अभी तक मैं आपको जो चीजें पढ़ा रही हूँ ये सारी की सारी पूरे हमें indus valley civilization में कॉमन रूप से दिखाई देती है, यानी कि ये जितने भी फीचर्स हैं ये पूरे सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में है। आज की क्लास में मैं आपको सारे फीचर्स कंप्लीट करा दूंगी और जो हमारी कल की क्लास होगी वहां पर हम इंडिविजुअल एक एक साइट्स को स्टडी करेंगे, जो भी डेवलप इंपॉर्टेंट साइट्स थी, साइट्स थी indus valley civilization की, उसको हम डिस्कस करेंगे हमारी कल वाली क्लास में। तो अभी तक ये सारी चीजें कॉमन फीचर्स हैं ताकि एक बार आप पूरे सिंधु घाटी सभ्यता में जो चीजें दिखाई दे रही है उसको समझ जाए। उसके बाद से जो अलग अलग सिटीज हैं वहां से कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिले उनको हम एक एक करके पढ़ लेंगे, ठीक है। तो चलिए भाई आगे बढ़ जाते हैं। उसके पहले जितने बच्चे यहाँ जुड़े हुए जल्दी से एक बार वीडियो को शेयर करेंगे। वीडियो शेयर नहीं कर रहे और ना वीडियो आप लोग लाइक कर रहे हैं, तो जल्दी से एक बार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, शेयर कर ले। हाँ जी, Ajit Kumar ji good evening, Ruhi Tyagi ji good evening, Pawan Sharma ji भाई नमस्कार। मैम हिंदी कंटेंट दीजिए, बिल्कुल मिलेगा हिंदी कंटेंट। देखो हिंदी तो बोल ही रही हूँ, बस मुझे ये पीपीटी पुरानी बनी हुई है तो इसी वजह से आपको हिंदी में नहीं, लेकिन ये जो आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कराऊंगी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, जाकर जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर लेंगे, वहां पर आपको बाइलिंगुअल पीडीएफ हम प्रोवाइड करा देंगे। तो बस आज आज और थोड़ा सा मैनेज करिए, कल से बिल्कुल हिंदी में मिलेगा, रोने की जरूरत नहीं है। पवन शर्मा जी गुड इवनिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं, रोएंगे नहीं भाई, खुशी खुशी पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है एग्रीकल्चर। तो सिंधु घाटी सभ्यता में हमें बड़े लेवल पर एग्रीकल्चर दिखाई देता है और इसका एक रीजन भी था कि जो इनका बसाव था वो कौन सी जगह पर था, इस सिंधु घाटी के चारों ओर। तो हमें दिखाई देता है कि इन ये जिस रीजन में रहते थे वो रीजन बहुत ज़्यादा उपजाऊ था, बहुत ज़्यादा फर्टाइल था, जिसकी वजह से यहाँ पर ये लोग बड़े लेवल पर खेती करते थे। लेकिन साथ ही साथ ऐसा देखा जाता है कि ये वो क्षेत्र था जहाँ हर साल बड़े लेवल पर बाढ़ आता था, ठीक है। जैसे आज आप देखो ईस्टर्न यूपी बिहार वाला रीजन है, वहां हर साल ही मानसून के समय बाढ़ आता है। वैसे ये एक ऐसा क्षेत्र था जहां उस समय सालाना एनुअली फ्लड हमें देखने को मिलता था। तो हालांकि ये लोग यहाँ पर खेती करते थे, लेकिन ये समझ चुके थे कि ये वाले सीजन में बाढ़ आएगा, फ्लड आएगा, तो उससे बचने के लिए ये लोग जैसे ही बाढ़ खत्म होता था, यानी कि नवंबर के आसपास ये लोग आ, क्या करते थे, वहां पर बीज को बो देते थे और बाढ़ आने के पहले पहले यानी अप्रैल के आसपास ये लोग कटाई कर लेते थे। तो बेसिकली ये एग्रीकल्चर बड़े लेवल पर करते थे। एग्रीकल्चर करेंगे हर जगह जहां पर भी आपकी सिटी डेवलप होगी, उस डेवलपमेंट का रीजन ही क्या होता है कि वहां पे एग्रीकल्चर अच्छे से हो रहा है। तो बड़े लेवल पर खेती होती थी और ये फ्लड के स्ट्रक्चर को समझ चुके थे, इसलिए इन्होंने खेती का भी अपना एक टाइम डिसाइड कर लिया था कि बाढ़ के जाने और उसके आने के पहले पहले ही हम खेती की बुआई करके और उसकी कटाई भी कर ले। एक और इंपॉर्टेंट चीज हमें दिखाई देती है कि ये लोग खेती तो कर रहे हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता लगता है कहीं से कि ये लोग हल वगैरह का प्रयोग कर रहे हैं। कहीं से भी हमें कोई हल वगैरह के साक्ष्य नहीं मिले हैं, कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस नहीं मिले हैं। लेकिन उसके बावजूद राजस्थान में हमें जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। आप बोलोगे जुते हुए खेत का क्या मतलब है? मतलब वहां की जो हमने जब एक्सकेवेशन किया, जब खुदाई किया, तो हमें दिखाई देता है वहां पर एक जमीन है जिसपे ऐसी रेखाएं बनी हुई है जो दिखाता है कि यहाँ पर जुताई हुई लेकिन उसके बाद से बुआई नहीं हुई, और वो उसी तरह कठोर होके उसके ऊपर एक के ऊपर एक जो है स्ट्रक्चर क्रिएट होता गया। जब खुदाई की गई है तो वो जो मिट्टी है उसको देखकर लग रहा है कि यहाँ पर जुताई हुई थी, तो इससे लग तो रहा है कि ये लोग जुताई करते थे, लेकिन हमें कहीं से भी हल का कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं दिखाई देता है। फिर भी कहीं-कहीं हमें इस तरह की छोटी-छोटी बोल सकते हैं कि क्या बोलते हैं, टॉयज, खिलौने मिलते हैं हल की प्रतिकृति में, यानी कि हल के रूप में कुछ खिलौने हमें दिखाई देते हैं, जिससे हम बोल सकते हैं कि शायद ये अगर हल का प्रयोग भी करते होंगे तो किस तरह के लकड़ी के हलों का प्रयोग करना ये लोग चालू कर चुके होंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूं इनके एग्रीकल्चर प्रोडक्शन की कि किस तरह का ये लोग एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कर रहे थे, क्या जो एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन हो रहा था वो इनके लिए सफिशिएंट था या नहीं था, तो मैं आपको बता दूं, अगर आपने वो मोहनजोदड़ो मूवी देखी होगी तो वहां पर दिखाई दे रहा था कि कुछ लोग जो निचले शहर में रहते थे, गांव वाले, ऋतिक रोशन भी वो गांव वाले इलाके का था, और बड़े इलाके में जो शहर में रहते थे वहां पर कौन थे, रूलर क्लास के लोग रहते थे जो रूल कर रहे होते थे कहीं ना कहीं, ठीक है। तो हमें क्या दिखाई देता है कि गांव में होती थी खेती और यहाँ से अनाज का सप्लाई होता था शहरों में, यानी कि जो फूड का प्रोडक्शन था वो सरप्लस था। सरप्लस का क्या मतलब है, मानो किसी जगह पर 100 आदमी है, ठीक है, अब 100 ही बो रहे हैं और 100 ने जितना उगाया उसको ही 100 लोगों ने खा लिया, इतना ही प्रोडक्शन हो रहा है। तो यहाँ पर आपको डेवलपमेंट, यहाँ पर आपको अर्बनाइजेशन, नगरीय व्यवस्था नहीं दिखाई देगी, क्योंकि सभी लोग जो है वही खाने की चीज को ही प्रोड्यूस करने में लगे हैं, उतना ही प्रोड्यूस कर पा रहे हैं जिससे पेट पाल के जीवन निकाल पाए। लेकिन इस जगह पर हमें एग्रीकल्चर प्रोडक्शन दिखाई देता है। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन का मतलब है कि अब जो है 30 लोग ही 100 लोगों का अनाज पैदा कर दे रहे हैं, तो बाकी 70 जो फ्री होंगे वो क्या करेंगे, वो बाकी चीजों में इन्वॉल्व हो जाएंगे। कोई जो है यहाँ पे पॉलिटिकल सिस्टम मैनेज करेगा, कोई एज अ क्राफ्टमैन काम करेगा, कोई ट्रेड के रूप में काम, कोई ट्रेडर के रूप में काम करेगा, यानी कि बाकी लोग जो है दूसरी चीजों में इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि ये वहां पर इन्हें पता है कि हमारे लिए प्रोडक्शन हो रहा है और हम अपने सामान को देकर इनसे सामान ले सकते हैं। वो हमें indus valley civilization में दिखाई देता है कि फूड यहाँ पर सरप्लस में था और इतना ज्यादा था कि गांव में खेती होती थी और यहां से सप्लाई किया जाता था शहरों में अनाजों का, जहां पर लोग जो है अलग-अलग एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते थे। तो ये बेसिकली एग्रीकल्चर के बारे में मैंने आपको बताया कि ये लोग अच्छे से एग्रीकल्चर कर रहे थे, काफी फर्टाइल लैंड था, लैंड था, फ्लड से ये लोग इंट्रोड्यूस हो चुके थे कि इनको पता था कि हर साल बाढ़ आनी है, तो इसी तरह इन्होंने अपना एग्रीकल्चर का एक साइकिल बना लिया था, बाढ़ आने के पहले पहले जुताई करके उपजाकर उसकी कटाई भी कर लेते थे, ठीक है।
एक स्टेप और हम आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं ये किस तरह की चीजों का प्रोडक्शन कर रहे थे। अगर आपको पता है कि एग्रीकल्चर तो कर रहे थे, खेती तो हो रहा था, लेकिन खेती में किन किन चीजों का प्रोडक्शन कर रहे थे, ये चीजें क्यों इंपॉर्टेंट है। आप क्वेश्चंस उठाकर देखिए प्रीवियस ईयर, चाहे सेंट्रल सिविल सर्विसेज या स्टेट सिविल सर्विसेज के, तो आपको दिखाई देगा कि जो आ, कई सारे ऐसे क्वेश्चन है जो इंडस वैली या वैदिक एज से पूछा है, क्वेश्चन में नहीं स्टेटमेंट में दे दिया है, एनिमल्स के नाम या फिर इन फूड ग्रेन्स के नाम, और पूछेगा बताइए इनमें से किसका प्रोडक्शन, और नीचे स्टेटमेंट में है। तो इसलिए जो स्टेटमेंट है वहां पर कभी-कभी इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो आप इनको याद कर दी कर लीजिए। बेसिकली ये इन चीजों का प्रोडक्शन कर रहे थे, गेहूं हो गया या जो मोटे अनाज हो गए, बाजरा हो गया, रागी हो गया, सरसों हो गया, चावल हो गया। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये लोग कॉटन का भी प्रोडक्शन प्रोडक्शन कर रहे थे, कॉटन यानी कि कपास का प्रोडक्शन कर रहे थे। ओके, एक और चीज मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले कपास से जो कपड़े बनाने का काम होता है वो यही लोग चालू करते हैं। कौन? indus valley civilization के लोग। यानी ये लोग कपास का प्रयोग किसमें, कपड़े बनाने में चालू कर देते हैं। तो इंपॉर्टेंट है ये सब, आपको ध्यान रखना है। इतना ही नहीं, हमें दिखाई देता है कि इन्होंने अपने फूड ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए बड़े बड़े स्टोरेज बनाए हुए थे। स्टोरेज जिसे आप क्या बोलते हैं, जिसे आप बोलते हैं ग्रेनरी, या फिर इसको क्या कहा जाता था, अन्नागार कहा जाता था। तो इन्होंने बड़े बड़े अन्नागार बनाए हुए थे। ये जो ग्रेनरीज थी ये हमें ये भी दिखाती है कि क्या यहाँ की गवर्नमेंट एज अ टैक्स इनसे अनाज लेती थी। मैं आपको बताती हूँ कैसे। आप अगर वो मोहनजोदड़ो मूवी देखोगे तो भी समझ में आ जाएगा। देखो इस टाइम पे कोई मेटल कॉइन या पेपर कॉइन कुछ नहीं था, यानी इस समय कुछ भी ऐसा आपके जो सामान लेन देन के लिए कोई हमारे पास रुपए जैसी कोई चीज नहीं थी, ना कोई कॉइन वगैरह किसी चीज का यूज कर रहे थे। तो बेसिकली ये यूज करते थे बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम या जिसको बोलते हैं हम वस्तु विनिमय प्रणाली, यानी मेरे पास गेहूं पैदा हुआ, आपने अपने घर टमाटर उगाया, अब मुझे चाहिए सब्जी के लिए टमाटर, आपको चाहिए रोटी के लिए गेहूं। तो बार्टर सिस्टम में आवश्यकता अनुसार मैंने अपना सामान आपको दिया और बदले में आपसे कुछ सामान ले लिया। ये है बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम की कमी क्या थी? कमी ये होती है कि भाई अगर मुझे टमाटर चाहिए तो मैं ऐसे पर्सन को ढूंढूंगी जिसको गेहूं भी चाहिए, क्योंकि अगर उसके पास टमाटर है लेकिन उसको गेहूं नहीं चाहिए तो वो क्यों लेगा, समझ में आ गया। तो इस तरह की व्यवस्था हमें दिखाई देती है। तो बहुत ज्यादा डेवलप ट्रेड नहीं होता है क्योंकि बार्टर सिस्टम था, कोई यहाँ पे कॉइन, मेटल कॉइन वगैरह यूज नहीं कर रहे थे। अब ये लोग जब बार्टर सिस्टम था तो गवर्नमेंट इनसे टैक्स, ऐसी कोई गवर्नमेंट नहीं थी, लेकिन जो भी रूलिंग क्लास थी जो आपके अपर पार्ट में रहती थी उस शहरों में, वो कहीं ना कहीं इनको प्रोटेक्ट करती थी, यानी अपने शहर की व्यवस्था को नियंत्रित करना, मैनेजमेंट करने का काम वो रूलिंग क्लास के लोग करते थे। तो बदले में वो कुछ तो लेंगे, तो बदले में वो टैक्स के रूप में क्या लेते थे, इन्हीं अनाजों को लेते थे। ऐसा लगता है हमें कि कहीं ना कहीं वो लोगों से अनाज के रूप में ही टैक्स ले रहे थे। इतना ही नहीं, हमें ये भी समझ आता है कि वो इन जो अनाज के रूप में टैक्स ले रहे थे उसको बड़ी बड़ी ग्रेनरीज में स्टोर करते थे, बड़े बड़े अन्नागार बनाकर उसमें उसको सुरक्षित रखते थे। क्यों? ताकि कल को कोई आपात जैसी स्थिति आए, उनके शहर में कोई भी ऐसी सिचुएशन आए जहां पर आ, लोगों को खाने की किल्लत का सामना करना पड़े, तो वो इसी फूड ग्रेनरी से अनाज निकालकर सिचुएशन को हैंडल कर सके। तो ये कुछ हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं जिनसे हमने इन बातों को प्रिडिक्ट किया है। ओके, तो ये सारे आपको ध्यान रखने हैं ग्रेन्स के नाम, ताकि एग्जाम में पूछे तो आप इजीली इसको कर पाए। नेक्स्ट क्या बोल रहा है पंडित शिवानी भारद्वाज जी, गुड इवनिंग भाई। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है? ओके, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स। अगर हम बात करें कि या, क्या ये लोग पशुपालन करते थे? बिल्कुल पशुपालन करते थे। एग्रीकल्चर है तो डोमेस्टिकेशन बिल्कुल होगा, क्योंकि अब भाई ये लोग खेती कर रहे हैं तो हमें वैसे प्रॉपर तो नहीं पता कि ये लोग हल का यूज करते थे या जानवरों का यूज करते थे जुताई करने में, लेकिन कहीं ना कहीं जानवर इनकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि ये लोग एग्रीकल्चर कर रहे थे। ठीक है, तो यहाँ पर एग्रीकल्चर बड़े लेवल पर था, लेकिन साथ ही साथ ये डोमेस्टिकेशन भी कर रहे थे, पशुओं का पालन भी कर रहे थे। और पशुपालन के हमें साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो जो इनकी सील्स है, आपको यहाँ पर मैंने कुछ ये एविडेंसेस दिखाए हैं जो indus valley civilization से हमें मिलते हैं। तो ये जो सील है, ये जो मुहरें हैं, इस पर देख रहे हो आप लोग किस तरह से एनिमल्स का जो है एक कहीं ना कहीं सिंबल बना हुआ है, यानी कि एनिमल्स इनके लाइफ में इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट थे कि इनके सील्स पर हमें जगह जगह जानवरों के साक्ष्य दिखाई देते हैं। और जब हम इन सभी साक्ष्यों को या जो हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस यानी कि हड्डी अवशेष वगैरह मिलते हैं, उससे हमें पता लगा कि बेसिकली ये इन जानवरों से परिचित थे या इनका ये डोमेस्टिकेशन, इनका ये पाल पशुपालन करते थे। कौन कौन से? तो आपका बैल हो गया, भैंस हो गया, बकरी हो गई, भेड़ हो गया, बेसिकली इन जानवरों का ये लोग, या एक और है कुबड़ वाला सांड, वो इनकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट था। आप मैक्सिमम जो इनके सील्स देखोगे वहां पर आपको कुबड़ वाले सांड दिखाई देते हैं, जो कहीं ना कहीं दिखाता है कि ये लोग कुबड़ वाले सांड को आ, मतलब कहीं ना कहीं उससे कनेक्ट करते थे पूजा पाठ के लिए, है ना। वो धार्मिक सिंबल के रूप में इनके दिखाई देता है कि ये कुबड़ वाले सांड को कहीं ना कहीं आ, पूजा जो बोल सकते हैं पशु पूजा जो है उसके रूप में वहां पर हमें ये दिखाई देता है। आपने देखा होगा आज भी इंडियन कल्चर में, मैंने पर्सनली देखा एक दो बार कि कई बार जो है कुबड़ वाले जो सांड या बैल वगैरह होते हैं उनको लेकर कुछ लोग आते हैं और आ, मतलब वो ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि ये उनका सिंबल है, भगवान का सिंबल है, ठीक है, और लोग जो है दान वगैरह भी देते हैं। तो वो इंडियन कल्चर में जब भी आपको ऐसा दिखाई देता है वो कुबड़ वाले सांड का यूज कर रहे हैं धार्मिक प्रतीक के रूप में, तो एक्चुअली उसका ओरिजिन कहाँ से होता है, इसी indus valley civilization से ही उसका ओरिजिन होते हुए दिखाई देता है। तो डोमेस्टिकेशन में आपको ध्यान रखना है, ये इन सारे एनिमल्स को जानते थे। एक और चीज मैं यहां पर बता दूं जिससे डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, हॉर्स या फिर घोड़ा यूपीएससी में भी पूछा गया था, आई थिंक 2017 में क्वेश्चन आया था घोड़े से रिलेटेड कि भाई क्या ये घोड़े से परिचित थे या नहीं थे। तो अगर कभी एग्जाम में पूछा जा रहा है indus valley civilization के लोग घोड़े से परिचित थे या नहीं थे, तो आपको टिक करके आना है बिल्कुल परिचित थे। हमें एग्जैक्ट नहीं पता, कंफर्म नहीं पता, लेकिन हमें टेराकोटा टॉयज मिले हैं लोथल से। लोथल की लोकेशन मैं आपको कल की क्लास में दिखाऊंगी। तो यहाँ गुजरात में पड़ता है लोथल, जिसको हम बोलते हैं पोर्ट सिटी यानी बंदरगाह नगर के रूप में दिखाई देता है। और यहाँ पर हमें कुछ ऐसे टेराकोटा, सॉरी, टेराकोटा टॉयज मिले, खिलौने मिले हैं जो घोड़े की आकृति के। इसी तरह गुजरात के ही पास एक और लोकेशन है और इसका नाम है सुरकोटदा। ये जो सुरकोटदा है यहाँ से हमें अस्थि पंजर यानी कुछ हड्डी के अवशेष मिले हैं। एग्जैक्ट नहीं पता लग रहा है कि घोड़ा है कि गधा है, लेकिन कहीं ना कहीं वो दिखा रहा है कि ये घोड़े के अवशेष है। तो 100% कंफर्म नहीं है, लेकिन फिर भी कुल मिलाकर आप बोल सकते हैं कि ये लोग घोड़े को जानते जरूर होंगे कि ये एनिमल जो है ये हॉर्स है, लेकिन डे टू डे लाइफ में घोड़े का इनका बिल्कुल भी यूज नहीं था। एक्चुअली जो घोड़े का यूज चालू होता है वो इनके बाद जो आर्यन आएंगे, जो आर्य आएंगे वो लोगों की लाइफ में घोड़े का बहुत महत्व होता है। इनफैक्ट वो लोग तो उसके लिए यज्ञ वगैरह भी करते थे। ओके, तो आपको ध्यान रखना है, अगर एग्जाम में पूछा जा रहा है कि जानते थे या नहीं तो आप लोग टिक करके आएंगे, लेकिन अगर पूछा जाएगा उनका प्रयोग करते थे तो बिल्कुल भी नहीं। तो ये इन सभी जानवरों को जानते थे, आपको नाम देख लेना, कभी बाय चांस ऑप्शन में पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़ेंगे हम, उस पर भी हम जाएंगे। तो बेसिकली ये सभी इन जानवरों से परिचित थे और इनका डोमेस्टिकेशन वगैरह हमें करते हुए दिखाई देते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे टेक्नोलॉजी और क्राफ्ट, कि ये किस तरह की तकनीकी या फिर बोल सकते हैं किस तरह के शिल्प को अपना रहे थे, किस तरह से कार्य को कर रहे थे। तो अगर हम इनके तकनीकी और शिल्प की बात करें तो वही बहुत डेवलप फॉर्म में हमें दिखाई देती है इस समय की टेक्नोलॉजी। बात करें अगर हम तो बेसिकली ये स्टोन एज के बाद आता है, पत्थर वाले टाइम पीरियड के बाद ही आता है ना, मेटल वाला टाइम पीरियड, इसको ब्रॉन्ज एज कह रहे हैं। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता में बेसिकली स्टोन्स का बड़े लेवल पर यूज किया जा रहा था, लेकिन इसको हम एक और नाम से जानते हैं क्या, ब्रॉन्ज एज। ब्रॉन्ज को हिंदी में बोलते हैं कांसा या फिर बोला जाता है इसे कांस्य युग। तो हमें यहाँ के टेक्निक में एक इंपॉर्टेंट चीज दिखाई देती है कि इन्होंने दो मेटल से दो मेटल को मिलाकर एक मेटल बनाना सीख लिया था, और वो मेटल क्या था, कांसा। अगर हम बात करें तो ये बहुत अच्छे से जानते थे किस टेम्परेचर पर इन मेटल को पिघलाना है, इनको मिलाना है और नए मेटल का फॉर्मेशन करना है।
जैसे ये लोग टिन को कॉपर के साथ मिलाकर, कॉपर मतलब तांबा जो ऑलरेडी आ चुका था, सबसे पहला मेटल जो यूज किया गया था तांबा था, तो तांबा और टिन को मिलाकर ये लोग कांसा बनाना जान चुके थे। तो इस लेवल की टेक्निक जो है हमें इस समय दिखाई देती है और बड़े लेवल पर हमें कांसे की मूर्तियां दिखाई देती हैं। स्पेशली अगर मैं बात करूं तो महिला मृण मूर्तियां बड़े लेवल पर हमें दिखाई देती है इस समय कांसे की। अगर हम बात करें ये मेटल, क्या ये मेटल इन्हें इंडिया में ही मिल रहे थे? तो पूरे तरीके से तो नहीं बोल सकते। जैसे कॉपर की अगर हम बात करें तो राजस्थान में जो खेतड़ी की खान है वहां से इन्हें कॉपर मिल जाता था। इसके अलावा बलूचिस्तान से भी ये लोग कॉपर जो है उसको इंपोर्ट करते थे। टिन की बात करें तो इंडिया में कोई सोर्स नहीं था, अफगानिस्तान से ये लोग टिन मंगा रहे थे। तो ये जब आप इनके बात करते हैं क्राफ्ट की, जब आप बात करते हैं ये एक मेटल बना रहे हैं और वो उस मेटल का इतने बड़े लेवल पर यूज कर रहे हैं कि इसे ब्रॉन्ज एज कहा जा रहा है। तो आपको एक और चीज दिखाई दे रही है कि ये मेटल कहां से लेकर आ रहे हैं, दूसरे देशों से, दूसरे जगह से, यानी बड़े लेवल का ट्रेड कर रहे हैं, वहां से मेटल को इंपोर्ट कर रहे हैं अपनी चीजों को बनाने के लिए। तो सोचो कितने डेवलप फॉर्म में यहां पर हमें अर्बनाइजेशन दिखाई देती है। ओके, तो यहां पर मैंने कुछ इनके क्राफ्ट्स के ये दिखा रखे हैं कि किस तरह से ये लोग इस तरह छोटे-छोटे टेराकोटा टॉयज बनाते थे, यानी उस डेवलप फॉर्म में पहुंच चुकी थी यहाँ की सिटीज कि ये अब आवश्यक नहीं बल्कि विलासितापूर्ण वस्तुएं बनाने लगे थे, जैसे ये टेराकोटा टॉयज हो गए। इस तरह के काफी सारे ये टूल्स बना रहे थे, किसके, ब्रॉन्ज के या फिर कांसे के, और कई इस तरह की मृण मूर्तियां बना रहे थे। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट। इसके अलावा ये कई सारे वेपन वगैरह का भी फॉर्मेशन कर रहे थे, यानी बड़े लेवल पर यहाँ पे हस्तशिल्प हमें दिखाई देता है, क्राफ्टमैन दिखाई देते हैं जो अलग-अलग चीजों में इंगेज थे। ठीक है, इतना ही नहीं, ये लोग जो है कपड़ों का भी प्रोडक्शन कर रहे थे, उसके लिए कताई, बुनाई, ये सारी चीजें हमें दिखाई देती हैं। क्लियर हो गया। इसके साथ ही साथ ये सील का भी फॉर्मेशन कर रहे थे। सील क्या था, मतलब यहाँ पे प्रॉपर जो है कुछ आदमी लगे हुए थे सील बनाने में। सील बेसिकली इस तरह का स्ट्रक्चर होता था। इसका यूज क्या होता था, सील जो है कॉइन मत समझना इसने, सील एक तरह से बोल सकते हैं मुहर लगाने के काम आता था। अब आपको ये दिखाई दे रहा है कि ये लोग देश के अंदर ही नहीं, इंटरनल नहीं बल्कि एक्सटर्नल ट्रेड भी बड़े लेवल पर कर रहे हैं। अफगानिस्तान हो गया, ईरान हो गया, अफ्रीका हो गया, वहां से इनका ट्रेड चल रहा है। अब वहां से जब इनके बीच में ट्रेड चल रहा है तो आप अपने ट्रेड को सिक्योर करें कैसे करेंगे, क्योंकि आज की जैसी टेक्नोलॉजी है नहीं, पैकेजिंग सिस्टम इतना डेवलप था नहीं, तो वो लोग जब चीजों को पैक करते थे तो उसके ऊपर मिट्टी का लेप लगाकर इन सील्स का यूज करते थे उस पर मुहर लगाने में। और अगर ये सामान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो क्या सिक्योरिटी है कि ये सामान बिल्कुल सुरक्षित आया है, इस सामान के साथ कोई छेड़खानी नहीं की गई, तो वो सील देखा जाता था, क्योंकि वो मिट्टी सूख जाती थी, उस पर सील अगर लगा हुआ है वैसा का वैसा ही, इसका मतलब सुरक्षित है। लेकिन अगर आपने उसको खोलने की कोशिश की, सील टूट गया, वो सॉरी वो जो उस पर छाप बना हुआ था वो छाप टूट गया, तो वो सील तो मालिक के पास है, तो उससे पता लग जाता था कि इस सामान के साथ छेड़खानी की गई है। तो सोचो कितने ज़्यादा टेक्निकल इनकी सोच थी कि इन्होंने इस तरह का स्ट्रक्चर डेवलप किया हुआ था। तो काफ़ी सारे हमें सील्स मिलती है इस समय पे। बीड मेकिंग यानी कि बड़े लेवल पर ये लोग वो बना रहे थे, जो बोलते हैं ना मोती वगैरह, उस टाइप की जो बीड्स होती है उनका फॉर्मेशन कर रहे थे। गले में माला, ज्वेलरी वगैरह के काफी ये लोग शौकीन थे, काफी फैशनेबल थे, तो उन चीजों का यूज करते थे। ना केवल फीमेल बल्कि मेल भी बड़े लेवल पर ज्वेलरी जो है उनको धारण करते थे। पोट्री सिस्टम दिखाई देता है, यानी यहाँ पर एक पूरे का पूरा जो बोल सकते हैं कम्युनिटी लगा हुआ था किसका, बर्तनों को बनाने में। तो अलग-अलग प्रकार के विभिन्न प्रकार के बर्तनों का भी यहाँ पर प्रोडक्शन हो रहा था। तो अच्छे लेवल पर हमें यहाँ पर क्राफ्ट सॉरी यहाँ पर हमें दिखाई देता है क्राफ्ट और टेक्नोलॉजी। ठीक है, अभी फैक्चुअल पे नहीं आ रहे हैं, अभी हम ओवरऑल डिस्कशन कर रहे हैं। और जब हम एक एक करके लोकेशंस को डिस्कस करेंगे, साइट्स को डिस्कस करेंगे, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, तो हम देखेंगे कहाँ से क्या-क्या चीजें मिली हुई हैं। तो अगर आपसे टेक्नोलॉजी क्राफ्ट की बात करेगा तो आप बताएंगे कि किस तरह से ये लोग ब्रॉन्ज बनाना सीख चुके थे और किस तरह से मेटल को दूसरी जगह से इंपोर्ट करके एक नया मेटल या ब्रॉन्ज बनाया जा रहा है। आप बताएंगे किस तरह से अलग-अलग क्राफ्ट्स में ये लोग इन्वॉल्व थे, चाहे हम बात करें पोट्री सिस्टम, चाहे हम बात करें जो है कॉटन से ये लोग जो है आ, कपड़े जो है उनका प्रोडक्शन कर रहे हैं, बीड मेकिंग कर रहे हैं, सील बना रहे हैं, बोट यानी नाव बनाना ये जान चुके थे, टेराकोटा के काफी सारे खिलौने बना रहे हैं। तो ये इन सारी चीजों में इन्वॉल्व है जो इनके अर्बनाइजेशन, नगरीकरण को दिखाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे ट्रेड को, व्यापार कैसा था। तो भाई ये नगरीय सभ्यता थी, यहाँ पे ट्रेड हमें दिखाई देता है, बड़े लेवल पर दिखाई देता है। कैसे? तो बेसिकली हमें दिखाई देता है कि ये लोग अच्छे से व्यापार कर रहे थे और व्यापार करने के लिए बहुत जरूरी क्या होता है, वेट्स और मेजरमेंट, यानी आपके पास नाप तौल की व्यवस्था होनी चाहिए। और नाप तौल के लिए इन्होंने प्रॉपर स्ट्रक्चर डेवलप किया था क्योंकि ये व्यापार कर रहे थे। तो हमें काफी सारे एविडेंसेस दिखाई देते हैं वेट्स के, मेजरमेंट के, मैं अभी आपको बताऊंगी, जो बताता है कि कहीं ना कहीं इनके यहाँ पर बड़े लेवल पर इंटरनल और एक्सटर्नल ट्रेड चलता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। एक और चीज ट्रेड का हमें इंडिकेशन देती है, जैसे अभी मैंने आपको बताया क्या कि ये लोग आ, क्या कर रहे थे, एक नया मेटल बना रहे थे ब्रॉन्ज, और हमें पता है कि ब्रॉन्ज बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है, जो कच्चा माल है, टिन इनके पास है ही नहीं। तो ये भी दिखाती है इनके ट्रेड या डेवलप ट्रेड को कि किस तरह ये अपने रॉ मटेरियल की आवश्यकता को इंपोर्ट करके पूरा कर रहे थे, यानी दूसरे देश से कच्चा माल मंगा रहे हैं, टिन मंगा रहे हैं, नया दूसरी धातुएं मंगा रहे हैं, तो वो भी इनके ट्रेड को इंडिकेट करता है। ठीक है, एक और चीज, अब ये ट्रेड करते कैसे थे, है ना, क्वेश्चन तो ये आएगा कि आपने वहां से टिन मंगाया तो आपने दिया क्या, क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये लोग मेटल मनी का यूज नहीं करते थे, किसी मेटल को एज अ मनी ये लोग इंट्रोड्यूस नहीं किया था, ना उसका ये प्रयोग कर रहे थे अपने व्यापार को करने के लिए। तो ऐसे सिचुएशन में ट्रेड भले था, लेकिन वो ट्रेड किस पर आधारित था? पूरी तरह से बार्टर सिस्टम पर आधारित था। हमने ऐसा गेस किया है क्योंकि हमें कोई भी यहाँ पर मेटल मनी दिखाई नहीं देता है। बार्टर सिस्टम यानी वस्तु विनिमय प्रणाली, हमने आपको सामान दिया, आपने बदले में हमें कुछ सामान दिया जिसकी हमें जरूरत थी, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में ट्रेड तो भले चल रहा है, लेकिन शायद अगर इनके पास मेटल मनी होता तो ये ट्रेड और ज्यादा डेवलप स्टेज में जाता, क्योंकि इनके पास मनी नहीं था तो ट्रेड भले हो रहा था लेकिन उस पीक लेवल पर नहीं जा पाया, ऐसा हमें दिखाई देता है, ठीक है। क्लियर हो गया। और क्या-क्या चीजें दिखाई देती हैं हमें ट्रेड के बारे में कि भाई ये लोग व-, अ, पहिए का प्रयोग कर रहे थे, तो बड़े लेवल पर इस समय पहिए यानी सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए बैलगाड़ी वगैरह का प्रयोग किया जाता था। हालांकि इनके जो पहिए होते थे उसमें कम ही होता था कि स्पोक्ड व्हील मिले, यानी वो जो साथ में, अ, वो निकली होती तिल्लियां, वैसे नहीं बल्कि गोल चक्के वाले पहियों का ये बेसिकली ज्यादा यूज कर रहे थे। अगर हम ट्रेड की बात करें, इंटरनल ट्रेड तो इनका चल ही रहा था, कहाँ से? राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, यहाँ से तो व्यापार चल ही रहा था। लेकिन अगर हम एक्सटर्नल ट्रेड की बात करें तो बड़े लेवल पर हमें ट्रेड दिखाई देता है ईरान और अफगानिस्तान। ईरान और अफगानिस्तान से ये लोग बेसिकली जिस चीज का ट्रेड कर रहे थे वो क्या था? मेटल था, यानी ये अपनी धातु की आवश्यकता को ईरान और अफगानिस्तान से पूरा कर रहे थे। इतना ही नहीं, इनका ट्रेड चल रहा था सेंट्रल एशिया, मध्य एशिया, और जो आपकी मेसोपोटामिया सभ्यता है जिसको आप बोलते हैं वो कहाँ बसती है? टिग्रिस और यूफ्रेट रिवर, ये कहाँ मिलती है? ईरान के आसपास में। ओके, तो टिग्रिट, सॉरी, टिग्रिस यूफ्रेट रिवर के आसपास जो बसी हुई थी। देखो उस समय जो तीनों सिविलाइजेशन थी, मैं आपको एक बार मैप से बता दूं, यहाँ पर एक सेकेंड रुकना, समझ ही लो, है ना। अगर आप ये सॉरी ओके, अगर आप इसे वर्ल्ड मैप बोलो, North America continent, South America, Europe, Africa, इधर आ जाएगा एशिया, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि उस समय जो हमें सिविलाइजेशन दिखाई देती है इंडस वैली के पैरेलल, तो Indus valley civilization Indus river पे दिखाई देती है इंडिया में। इसी तरह यहाँ पर एक रिवर है जिसको नाइल या नील नदी के नाम से जाना जाता है, यहाँ पर हमें एक सभ्यता दिखाई देती है जिसको आप बोलते हैं मिस्र की सभ्यता। और इसी तरह एक और हमें ईरान के आसपास सभ्यता दिखाई देती है यूफ्रेट और टिग्रिस नदी के आसपास, जिसे आप बोलते हैं मेसोपोटामिया सभ्यता। तो बेसिकली जो भी उस समय सिविलाइजेशन थी ये रिवर के चारों डेवलप हुई थी, क्योंकि पानी एसेंशियल है, चाहे एग्रीकल्चर के लिए, एनिमल हस्बेंड्री के लिए, आपके ट्रेड के लिए, हर एक चीज के लिए पानी जो है वो एसेंशियल है, ताकि वो वहां पर डेवलप हो सके, उनको इसकी किल्लत का सामना ना करना पड़े। तो ये तीनों सिविलाइजेशन जो एक दूसरे के पैरेलली चल रही थी, ये सब इसी तरह रिवर पर बसी हुई दिखाई देती है। अब यहां पर यह बता रहा है कि इंडिया का ट्रेड न केवल अफगानिस्तान के साथ था, बल्कि यूफ्रेट टिग्रिस रिवर पे बसा हुआ जो है मेसोपोटामिया, और यहाँ नाइल नदी पर जो हमें दिखाई देता है मिस्र की सभ्यता, इनके साथ भी इनका ट्रेड चल रहा था। और यहाँ पर एक आपको एविडेंस दिया है कि काफी सारी सील्स मिली है, काफी सारी हड़प्पन सील हमें डिस्कवर हुई है। किस लोकेशन से? इस मेसोपोटामिया सभ्यता, यानी मेसोपोटामिया सभ्यता में हमें वो सील्स मिली है जो सील हमें सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के द्वारा प्रयोग करते हुए दिखाई देते हैं। इसका सिंपल सा मतलब है कि यहाँ और वहां के बीच में ट्रेड था, तभी वहां की सील इंडिया आई। वहां पे किस तरह के सील यूज किए जाते थे मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। तो वहां पर सिलेंड्रिकल सील यूज किए जाते थे, तो वहां की सील्स हमें इंडिया में और इंडिया की सील्स हमें वहां दिखाई देती है। इसका सिंपल सा मतलब है कि इन दोनों के बीच में बड़े लेवल पर ट्रेड दिखाई देता है। एक और चीज मैं आपको बता दूं, जो आपका मेसोपोटामिया सभ्यता है, ये जो मेसोपोटामिया सभ्यता है, इस मेसोपोटामिया सभ्यता के बारे में भी हमें कुछ रिकॉर्ड्स मिले हैं, कुछ लिखित साक्ष्य मिले हैं, जहां पर एक वर्ड का यूज किया गया है जिसका नाम है मेलुहा, और बताया गया है कि मेलुहा के साथ हमारा ट्रेड चल रहा था लगभग लगभग इस टाइम पीरियड के आसपास। और जब हमने उसको अपने सिंधु घाटी से कनेक्ट किया तो हमें पता लगता है कि एक्चुअली ये जो मेलुहा वर्ड है ये किसको इंडिकेट करता है, ये indus valley civilization को इंडिकेट करता है। तो ये हमें बताता है हमारे एक्सटर्नल ट्रेड के बारे में। तो अगर बात करें सिंधु घाटी सभ्यता के व्यापार की, तो बड़े लेवल पर व्यापार चल रहा था, न केवल आंतरिक बल्कि बाह्य व्यापार भी चल रहा था। व्यापार का मीडियम क्या था, तो उस समय कोई मेटल कॉइन इंट्रोड्यूस नहीं हुआ था। तो बेसिकली ये लोग बार्टर सिस्टम या वस्तु विनिमय प्रणाली का यूज कर रहे थे व्यापार करने में। इंपॉर्टेंट हमने पॉइंट देखा कि इनका एक्सटर्नल व्यापार न केवल अफगानिस्तान बल्कि मेसोपोटामिया मिश्र सभ्यताओं के साथ भी चल रहा था, और उसके हमें कुछ एविडेंस मिलते हैं, न केवल आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस या फिर हड़प्पन सील्स, बल्कि हमें कुछ लिखित साक्ष्य भी मिलते हैं, जैसे कि हमने दिखाया मेलुहा वर्ड जो है वो मेसोपोटामिया सभ्यता में यूज हुआ है, जो कहीं ना कहीं indus valley civilization के को ही इंडिकेट कर रहा है। ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन। ये पूरे के पूरे सिंधु घाटी सभ्यता की मैं चीजें पढ़ा रही हूँ, कॉमन चीजें, फैक्चुअल हम बाद में आएंगे कल की क्लास में। तो पूरे के पूरे indus valley civilization में हमें क्या दिखाई देता है कि किस तरह का पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन था, राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी। तो कोई प्रॉपर राजतंत्र नहीं था, ना कोई राजमहल होता था, बस इतना ही डिफरेंस है कि जो रूलिंग क्लास के लोग थे, कौन होते थे रूलिंग क्लास, आप क्या सोचते हो कौन होते होंगे रूलिंग क्लास? तो कोई लड़ाई झगड़ा करके बनते थे? नहीं, जिन जो कहीं ना कहीं ट्रेड में अपने आप को सुपीरियर बना चुके थे, जो पुरोहित वर्ग होते होंगे, इस तरह के लोग जो थे वो अपने आप को रूलिंग क्लास में काउंट करते थे और एक कोई पर्सन नहीं होता था इंडिविजुअल, बल्कि लोगों का ग्रुप होता था। अगर आप वो मोहनजोदड़ो मूवी देखेंगे तो वहां पर भी आपको ऐसा ही कुछ स्ट्रक्चर दिखाई देता है कि छह सात लोगों ने मिलकर किसी एक को अपना हेड बनाया था और वही लोग जो थे वो मेन डिसीजंस ले रहे थे, क्या करना है क्या नहीं करना है। प्रॉपर कोई रूलर नहीं था, बल्कि वही जो आपके बोल सकते हैं कि थोड़े से सुपीरियर पहुंच चुके थे ट्रेड में या बाकी चीज़ों में, तो उन्होंने ही कहीं कहीं वो जो ट्रेडर्स हो गए, स्कॉलर्स हो गए, वो अपने आप को कहीं ना कहीं वहां पे रूलिंग क्लास के रूप में देखते थे। तो प्रॉपर कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, पॉलिटिकल सिस्टम हमें नहीं दिखाई देता है। बस हमें पता लगता है कि कुछ बड़े व्यापारियों का ही एक ग्रुप होता था और वही लोग कहीं ना कहीं रूल करते होंगे। रूल का मतलब है कि कहीं ना कहीं उनके हिसाब से ही चीजों को मैनेज किया जाता होगा, ये हमें यहां से दिखाई देता है। ठीक है, नेक्स्ट यहां पर क्या बोल रहा है, कल्चरल, कल्चरल होमोजेनिटी। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है cultural homogeneity reveals there was a central authority. लेकिन जो हमें यहाँ पर दिखाई देती है सांस्कृतिक एकता, अगर आप पूरे के पूरे सिंधु घाटी सभ्यता में देखोगे तो आपको दिखाई देता है कि एक तरह का ही स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं ये इंडिकेशन है कि यहाँ पर कोई ना कोई सेंट्रल अथॉरिटी होती होगी। मान लो भाई सिंधु घाटी का कोई एक नगर है, हड़प्पा नगर, उस पूरे के पूरे नगर में एक ही जैसे सारे घर बने हुए हैं, एक ही जैसे सब घरों से नालियां निकली हुई है, एक ही तरीके से सब व्यापार कर रहे हैं, एक ही तरह के सील्स का यूज करें, ये क्या इंडिकेशन दिखा रहा है? कोई ना कोई तो सेंट्रल अथॉरिटी होगी जो बोल रहा है कि आप सभी को इस तरीके से काम करना है, आप सभी को इन चीजों को ऐसे मैनेज करना है। क्लियर हो गई इतनी बात, सभी के समझ में आ गया। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, लेकिन हमें दिखाई देता है कि यहाँ पर किसी तरह के हथियार वगैरह नहीं मिलते हैं, यानी किसी तरह के यहाँ पे वेपन वगैरह नहीं मिलते। आप बोलोगे इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि यहाँ पे रूलिंग क्लास भले था, लेकिन उस तरह का रूलिंग क्लास नहीं था जो प्रॉपर बड़े-बड़े वेपन्स का यूज करते हैं। जैसे आप आगे चलकर देखोगे एंशिएंट history में मौर्यंस के बारे में, गुप्तास के बारे में, तो आपको पता लगेगा बड़े-बड़े हथियार होंगे, उनके पास प्रॉपर स्टैंडिंग आर्मी होती थी, अपनी एक स्थायी सेना होती थी। वो कुछ हमें यहाँ पर नहीं दिखाई देता, बल्कि यहाँ पर हमें दिखता है कि जो रूलिंग क्लास के लोग थे बहुत सिंपल तरीके से कुछ डिसीजन लेते थे, दो चार इनके सिपाही होते थे, वो कोई बात नहीं मानता था उनसे बात मनवा लेते थे, ना कोई हथियार यूज कर रहे हैं, ना इस तरह का कोई प्रॉपर स्टैंडिंग आर्मी है, और ना ही कोई प्रॉपर इस तरह का स्ट्रक्चर किंग वाला या फिर कोई राजमहल हमें दिखाई देता है। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं, ये इमेज यहाँ पर गलत लग गई है, दूसरे का है, मैं अभी दिखा दूंगी जहां पर हमें ये इमेज डिस्कस करना है। रिलीजियस प्रैक्टिसेस, अगर हम बात करें इनके धर्म की कि क्या इनके जीवन में धर्म था, बड़े लेवल पर था, यानी हमें इनकी रिलीजियस प्रैक्टिस बड़े लेवल पर दिखाई देती है, धार्मिक गतिविधियां बड़े लेवल पर दिखाई देती है। ठीक है, हाँ जी, इकॉनमी की क्लास है, बिल्कुल हमसे बाद में इकॉनमी की क्लास नहीं होगी, इसके बाद आंसर राइटिंग की क्लास होती है और मैं आपको आठ बजे छोड़ दूंगी, टेंशन मत लो, ठीक है। आ, मनोज जयपुर जी बोल रहे हैं कि क्लास की टाइमिंग क्या है। ओके, क्लास की टाइमिंग है आपकी शाम के सात बजे, तो डेली हम लाइव आते हैं, सात से आठ हमारी क्लासेस चलती है। तीन दिन हम history और तीन दिन हम पॉलिटी डिस्कस करते हैं, तो आप लोग भी जुड़िए रेगुलर बेसिस पे हमारी इस क्लास से। Okay, good evening Namrata Kumari ji, हाँ जी ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अगर हम बात करें रिलीजियस प्रैक्टिसेस की, अभी हम आगे आगे डिस्कस करेंगे, कुछ बच्चे यहाँ पे मुखिया वगैरह के बारे में बात कर रहे हैं, सब देखेंगे धीरे धीरे। पहले आप कॉमन चीजें देख लो जो ओवरऑल हमें कॉमन चीजें दिखाई देती हैं। रिलीजियस प्रैक्टिसेस यानी इनके जीवन में धर्म का कोई रोल था, बड़े लेवल पर रोल था। कैसे? तो हमें यहाँ पर बड़े लेवल पर इस तरह की स्त्री मृण मूर्तियां दिखाई देती है, यानी इनके लाइफ में ऐसा लगता है कि महिलाओं का बहुत ज़्यादा महत्व होता था और बड़े लेवल पर इन्होंने इस तरह के महिला के स्ट्रक्चर में मूर्तियां बनाई है और जो सिंबल है किसका, देवी का, ठीक है, समझ में आ गया। तो इनके लाइफ में हमें इस तरह के बड़े लेवल पर स्त्री मृण मूर्तियां दिखाई देती है जो कहीं ना कहीं मातृ देवी जो गॉडेस होती है उनको इंडिकेट करता है, ठीक है। इतना ही नहीं, हमें एक ऐसी भी मूर्ति मिली है, एक ऐसा भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिला है जिसमें महिला के पेट से एक पेड़ उगता हुआ दिखाया है, जो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट कर रहा है कि ये लोग जमीन यानी धरती को भी भगवान मानकर पूज रहे हैं। और कौन सा भगवान? उर्वरता की देवी, यानी जब आपने जमीन में बीज बोया तो वहां से पेड़ निकल गया, तो कहीं ना कहीं इन्होंने भगवान को, सॉरी जमीन को क्या माना है, एक फीमेल माना है और उनके पेट से पेड़ उगता हुआ दिखाया। इसका मतलब है कि ये उसको उर्वरता की देवी यानी वो प्रोडक्शन, वो प्रोड्यूस कर रही है, उसका वो उनको भगवान मानकर पूज रहे हैं। तो ना केवल ये इस तरह के मतलब जो फीमेल गॉड है उनकी पूजा, सॉरी गॉडेस है उनकी पूजा, बल्कि ये जमीन यानी उनको उर्वरता की देवी मानकर उनकी भी पूजा करते हुए हमें दिखाई देता है। इतना ही नहीं, हमें यहाँ पे काफी ऐसी सील मिली है। एक सील के बारे में मैं बताना चाहूंगी, एक ऐसी सील मिली है जहां पर हमें एक मेल डाइटी या फिर बोल सकते हैं कि एक आ, बोल सकते हैं कि आ, एक जो है आ, पुरुष की आकृति में इनके एक देवता दिखाई दिए हैं जिसे ये पशुपति महादेव के रूप में शायद पूजते थे, क्योंकि इनका कुछ स्ट्रक्चर ऐसे ही दिखाई देता है। ये वो सील है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। एक और चीज, ये सील भी ब्रेक हो चुकी थी, लेकिन किसी तरह से इस सील को वापस से इमेजिन करके वापस से ऑर्गेनाइज किया गया। अगर आप इनके मेल डाइटी यानी इस पुरुष देवता की पिक्चर देखें तो चारों ओर ये जानवरों से घिरे होते हैं, इनके इधर भी जानवर है, इधर भी जानवर है, तो कहीं ना कहीं ये दिखा रहा है कि किस तरह मतलब बड़े-बड़े जो खतरनाक जानवर है उनसे लोगों की रक्षा इस तरह के सिंबल को इंडिकेट कर रहा है। इनके पांव के पास भी हमें दो हिरन जो शांत जानवर के प्रतीक के रूप में दिखाई देते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें इनकी पूजा की तो ये लोग आ, महिला देवी या फिर बात करें हम पुरुष देवता जिनको ये बोलते थे, पशुपति नाथ, उनकी भी पूजा करते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा हमें ये दिख रहा है कि ये एक योगी की मुद्रा में, आपने देखा होगा योगी मतलब जो योग वगैरह कर रहे हैं, तो उस तरह के पोस्चर में बैठे हुए ये दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये हमें कुछ चीजें हैं जो ध्यान रखनी है कि इनकी लाइफ में काफी इंपॉर्टेंस था महिला मृणमूर्ति और इस तरह के कुछ सील्स वगैरह जो सिंबल है जो दिखाते कि ये लोग पूजा पाठ कर रहे थे, भगवान में इनकी आस्था थी। और बेसिकली आप वही चीजें बनाओगे ना अपने आसपास जो जिससे कहीं ना कहीं अपने आप को कनेक्ट कर रहे हो, जो आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो चीज़ें समझ नहीं पा रहे थे, क्या चीज़ें हो रही हैं नेचर में, बारिश क्यों हो रहा है, धूप क्यों हो रहा है, सूरज क्यों उग रहा है, चांद क्यों उग रहा है, तो ये सारी चीज़ों के लिए ये लोग क्या करते थे, इस तरह से भगवान को मानकर इनकी पूजा करते थे, जो चीज़ें इनके समझ में नहीं आती थी। नेक्स्ट अगर बात करें ट्री एंड एनिमल वर्शिप, तो बिल्कुल ये लोग पेड़ पौधों और जानवरों की भी पूजा करते थे। ये इमेज यहीं की है, अगर आप इसे देखो तो काफ़ी सारी ऐसी सील्स है जिनमें इन, जिनके सील में, इनकी सील में हमें वो पीपल के पेड़ के कुछ ब्रांचेस से दिखाई दिए हैं। तो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करता है कि ये लोग पेड़ों की पूजा कर रहे हैं, तभी इनके सील में हमें पेड़ों के ब्रांचेस दिखाई दे रहे हैं, स्पेशली पीपल। इसी तरह इनके काफी सारे ऐसे सील्स हैं जिसमें हमें एनिमल्स जो है उनकी इमेजेस दिखाई देती है, जो इंडिकेट करता है कि एनिमल की भी ये लोग क्या करते थे, वर्शिप करते थे, पूजा करते थे। स्पेशली अगर मैं कुछ एनिमल्स की बात करूं तो यूनिकॉर्न आपने सुना होगा, और नहीं सुना है तो वहां पर देख लेना, मोहनजोदारो जो मूवी है उसमें वो दिखाया भी है कि किस तरह उसके गले में एक लॉकेट होता है, यूनिकॉर्न यूनिकॉर्न बार बार उसको दिमाग में चल रहा होता है। तो बेसिकली हमें मैक्सिमम जो सील्स है उस पर इस तरह के यूनिकॉर्न हो गए, जो कुबड़ वाले सांड हो गए, इन सब के ज्यादा इमेजेस दिखाई देता है, जो इंडिकेट करता है कि ये लोग जानवरों की भी, ये लोग आ, क्या बोलते हैं, पेड़ पौधों की भी पूजा कर रहे थे, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इस समय तक मंदिर वगैरह जैसी कोई चीज इंट्रोड्यूस नहीं हुई है। दो चीजें मैं आपको बता दूं, अगर आपसे एग्जाम में पूछ रहा है कि पहली बार मूर्ति पूजा कहाँ चालू हुई, तो आप लोग डायरेक्टली आंसर लिखकर आएंगे इस indus valley civilization में, क्योंकि आपको पता है इसके पहले जो सभ्यता थी वहां आपको कोई पूजा नहीं दिखाई दी ना, इसके पहले जो स्टोन एज था वहां कोई मूर्ति वगैरह नहीं दिखाई दी। तो एक ह्यूमन के फॉर्म में मूर्ति बनाकर उसकी पूजा जो हमें पहली बार दिखाई देती वो पूजा कहाँ दिखती है, इसी सिंधु घाटी सभ्यता में, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा गया। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पहली बार मानव, किसी मानव की मूर्ति बना के पूजा कब चालू की गई, तो ये आंसर नहीं होगा। ये किसी मानव की मूर्ति नहीं, हम जो देख रहे हैं, मैंने देखा कि भाई हमारी शक्ल ऐसी है तो मैंने सोचा भगवान भी ऐसे ही होंगे, तो ये किसी पर्टिकुलर मानव की मूर्ति नहीं बनाई, ये आपने उस जैसा इमेजिन किया। इसका आंसर मैं आपको आगे आने वाली क्लासेस में दूंगी, जब हम थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे एंशिएंट history में, तब बताऊंगी कि पहली बार किसी मानव की मूर्ति बना के पूजा कब चालू की गई थी। लेकिन अगर मूर्ति पूजा केवल पूछ रहा है तो वो यहीं से चालू होती है, मंदिर इस समय पे इंट्रोड्यूस नहीं होता है। इतना ही नहीं, ये लोग मेल फीमेल दोनों की ही पूजा कर रहे थे, जानवरों की भी पूजा कर रहे थे और इनके साथ साथ ये आपका जो पेड़ पौधे थे उनकी पूजा भी हमें दिखाई देती है। उन्हीं सील्स वगैरह से जो सिंबल मिलते हैं उनसे हमने इस तरह का प्रिडिक्ट किया। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यही यही है वो indus valley civilization जहां पे पहली बार स्वास्तिक का जो सिंबल है वो इंट्रोड्यूस होता है। जो आज का आप स्वास्तिक देखते हैं ये तो बिल्कुल डेवलप फॉर्म है, लेकिन उस समय स्वास्तिक इस तरह से नहीं, कई इस तरह का ज्योमेट्रिकल टाइप का इनका शेप होता था और यहीं से हमें दिखाई देता है कि हमारे इंडियन कल्चर में स्वास्तिक इंट्रोड्यूस होता है, यहीं से निकल कर आता है। धीरे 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 इसका ये फॉर्म कन्वर्ट होता है, पहले कुछ और, फिर कुछ और, फिर कुछ और, और फिर ये इस रूप में हमें दिखाई देता है। तो आपको ध्यान रखना है स्वास्तिक की भी पूजा हमें यहीं से दिखाई देती है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। हाँ, एक और चीज, जो पशुपति, जो लिंग पूजा है हमारे हिंदू धर्म में बहुत ज्यादा आपको दिखाई देता है, वो भी यहीं से इंट्रोड्यूस होता है indus valley civilization से, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट अगला क्या बोल रहा है, स्क्रिप्ट की अगर हम बात करें, टाइम हो गया क्या? टाइम अभी एक मिनट बचा है, जल्दी से हम देख लेते हैं। इनकी अगर हम स्क्रिप्ट की बात करें, लिपि की बात करें, तो बेसिकली एक बच्चे पूछ रहे हैं सील किसका बना होता था, पत्थर का ही बनेगा। बेसिकली ये लोग जो है सील्स वगैरह पत्थर के ही बनाते थे। ठीक है, स्क्रिप्ट uh, अगर हम बात करें ये किस तरह की लिपि का प्रयोग करते थे, तो भाई इतने डेवलप फॉर्म में थे कि इन्होंने अपनी एक स्क्रिप्ट भी बना ली थी, इन्होंने अपनी लिपि भी बना ली थी, लिखना जान चुके थे, समझ में आ गया। लेकिन जो इनकी स्क्रिप्ट थी वो कैसी है वो हमें मिल तो गई है, हमने इनकी स्क्रिप्ट को डिस्कवर कर लिया, लेकिन अभी तक हम उसको पढ़ नहीं पाए हैं। indus valley civilization की जो स्क्रिप्ट है स्क्रिप्ट है उसको पढ़े जाने की कोशिश करें, लेकिन अभी तक कुछ भी पढ़ा नहीं गया। जिस दिन पढ़ लिया ये किधर से किधर आ जाएगा, ये आपका प्रोटो हिस्टोरिक से हिस्टोरिक में गिर जाएगा, यानी ये आधे ऐतिहासिक से ऐतिहासिक में आ जाएगा अगर हमने इसकी स्क्रिप्ट पढ़ ली तो। अभी तक फिलहाल नहीं पढ़ा गया है। जो इसकी स्क्रिप्ट थी वो बेसिकली कैसी थी, अल्फाबेटिकल टाइप की नहीं थी, जैसे क ख ग ए बी सी इस टाइप का कुछ नहीं था जिसको जोड़ के कोई वर्ड बना रहे। इनकी जो स्क्रिप्ट होती थी वो पिक्टोग्राफिक होती थी। पिक्टोग्राफिक मतलब भावचित्रात्मक, यानी कि वो चित्र के फॉर्म में, वो पिक्चर्स के फॉर्म में उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। और क्योंकि पिक्चर्स के फॉर्म में एक्सप्लेन करते थे तो बहुत ही लंबे इंस्क्रिप्शन, सॉरी बहुत लंबे इंस्क्रिप्शन नहीं होते थे, बहुत बड़ा बड़ा नहीं लिखते थे, बल्कि बहुत छोटे फॉर्म में ये काफी सारी चीजों को एक्सप्लेन कर देते थे पिक्चर्स के फॉर्म में। वही जानते हैं उन्होंने क्या लिखा, उन्होंने एक मछली बनाई, एक यहाँ पे पानी बना दिया और यहाँ पर सूरज बना दिया। अब इनके हिसाब से इन्होंने कोई बात लिख दी है, तो बहुत छोटे इनके इंस्क्रिप्शंस मिले हैं। अगर मैं बात करूं टोटल तो 2000 के आसपास हमें इनके ये जो है इंस्क्रिप्शन दिखाई देते हैं, पिक्टोग्राफिक, ठीक है। ये बात आपके समझ में आ गई। तो ये आपको ध्यान रखना है, भावचित्रात्मक लिपि लिमिटेड हमें दिखाई देता है और इसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। और ये आपको मैंने दिखा दिया। ये देखो, ये सारे सील्स जो हैं, इसमें आपको ये ऊपर दिख रहा है कुछ, ये सिंबल सा, एक्चुअली ये क्या है, ये है आपका इनकी पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। ये सब ऊपर ये पिक्चर्स के फॉर्म में लिखा गया और इसी बाहर बाहर निकाल कर ये आपका दिखाया गया। क्लियर हो गया? मैम ज्योग्राफी मैपिंग वाली वीडियो कंटिन्यू कराओगे? अभी तो देखो कुछ प्लान है नहीं, अगर कुछ बनेगा ज्योग्राफी मैपिंग का तो ज़रूर मैं आपको बताऊंगी, मैं आपको बताऊंगी और कराऊंगी भी, कोशिश करूंगी कि हाँ भाई आपकी वो जो वीडियो है वो कंटिन्यू कराई जाए, ठीक है। आ, देख लिया मैंने सौरभ परमार जी आपका मैसेज देख लिया, बिल्कुल कुछ भी ऐसा प्लान होगा तो ज़रूर आपको बताया जाएगा। बाकी प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनी हुई है, काफ़ी सारे उसमें मैपिंग की क्लासेस हुई है, तो आप लोग उसको देखिए और कुछ भी ऐसा बनेगा तो ज़रूर कराएंगे, या कुछ एक्स्ट्रा सेशंस अगर मैं प्लान करूँगी मैराथन वगैरह तो वहाँ पर भी आपके ऐसी चीज़ें कराई जा सकती हैं। क्लियर हो गया, सभी के समझ में आ गया? ओके, तो चलिए भाई आज की क्लास को हम यही रोकते हैं। बाकी अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही है प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अभी भी लाइक मुझे बहुत कम दिखाई दे रहे हैं, बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं, लाइक कम हो जाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, अच्छी तो लग रही है तभी आप लास्ट तक रुके हुए हैं, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। आपके जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, इंस्टा है, इस पर ये शेयर करो ताकि और स्टूडेंट हमारी क्लास से जुड़े और बड़ी हमारी फैमिली हो। ओके, बाकी अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देंगे आपको क्लासेस कैसी लगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी दिया हुआ है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, टेलीग्राम ग्रुप के लिंक पर क्लिक करेंगे और उसे ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि हमारी सारी क्लासेस की पीडीएफ आपको वहीं पर मिलती है। ठीक है भाई, तो चलिए भाई आज की क्लास को यही रोकते हैं। कल मिलेंगे शाम को सात बजे, इसी के इसी को आगे हम कंटिन्यू करेंगे, तो सात बजे एग्जैक्ट हमसे जुड़ना मत भूलिएगा हमारे upsc adda247 चैनल पर। Thank you.